अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज इकतीस मई 2024 है और उम्मीद है आज आपका स्टॉक ट्रेडिंग का सेशन बहुत अच्छा गुजरा होगा। एक परसेंट से ऊपर मार्केट थी और शुरू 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 में थोड़ा मार्केट डाउन साइड पर रही है, देन वापस ऊपर आ गई। अगर आज की मार्केट की बात करें, एक्सपेक्टेड ये था कि मार्केट ऊपर ही रहेगी। इसकी वजह ये एक तो मंथ एंड क्लोजिंग थी, तो बहुत सारे ओबीसी म्यूचुअल फंड्स वाले और बड़े बड़े इन्वेस्टर वो कोशिश करते हैं कि market positive and positive end पे ही रहे, तो इसलिए एक ये थी। प्लस आज बाइंग एंड सेलिंग दोनों था, काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट बुक भी किया, एट द सेम टाइम काफ़ी लोगों ने शेयर भी उठाया। दो तीन चीज़ें जो जो इस हफ्ता और आने वाले हफ्ते के लिए बड़े रेलिवेंट है। इस हफ्ते ये तो हफ्ता गुजर गया आने, एक तो budget आने वाला है। काफ़ी न्यूज़ से ये पता चलता है कि जून के फर्स्ट कल next end of next week अगले जुम्मे तक आ जाएगा। कुछ सोर्सेज से ये पता चलता है कि जुम्मे को नहीं मंडे को आएगा, तो देखते हैं कब आता है। लेकिन budget की वजह से थोड़ी एक थोड़ा सा एक बोलते हैं हाइप रहेगी Stock Market में, एक कंफ्यूजन रहेगी या एक हलचल रहेगी। तीसरी चीज़ जीएसटी, जीएसटी वन परसेंट इंक्रीज करने का मैं सुन रहा था, न्यूज़ में भी देख, न्यूज़ में तो नहीं देखा लेकिन मैं सुन रहा था इसकी आवाज़ें, तो मेरे ख्याल में इसका नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा कंपनी की मार्केट पे आएगा, लेकिन कंपनियों के हवाले से अगर देखा जाए कंपनी के प्रॉफिट पे इसका कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। इसकी वजह ये जीएसटी सेल्स टैक्स होता है जो कि ऑलरेडी कस्टमर के पास पास हो, हो जाता है। तो एज अ कंपनी अगर अपने बात करें तो उसके वॉल्यूम पे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा वन परसेंट जीएसटी इंक्रीज से। एक चीज़ इसके अलावा अगर देखी जाए, इसके आज कोई ऐसा कोई न्यूज़ नहीं थी जो कि मैं बताऊँ क्यों मार्केट बढ़ रही है कम हो रही है, लेकिन दो तीन स्टॉक जो मुझे लगता है हाँ, जिस पे हमने अपग्रेडिंग के लिए रखे थे और उस पर प्रॉफिट बुक किया, मैं उसको थोड़ा सा मेंशन करूंगा। सबसे पहले तो फ्रेश लैंड कैंपी, ये मैंने लॉन्ग टर्म का मैंने सजेस्ट किया था। आई थिंक पिछले दो महीने से मैं स्टॉक में हूँ और इस पर मैं बाइंग एंड सेलिंग करता भी हूँ और लॉन्ग टर्म के लिए मुझे बड़ा अच्छा लगा फिलहाल। लेकिन मैंने जिस तरह से पहले बताया कि हमें ट्रेडिंग और प्रॉफिट बुकिंग स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए, टारगेट सेट करें, टारगेट मीट हो जाए चले जाए। आज मैंने सेवेंटी एट पे सेल आउट कर दिया, मेरा टारगेट था सेवेंटी एट का और ऑब्वियसली इससे ऊपर बंद हुआ जो कि मेरे लिए नुकसान वाली बात है, मैंने थोड़ा सस्ते में बेच दिया, विच इज़ मेरे ख्याल में लेकिन फाइन। हम टारगेट मीट किया, नेक्स्ट स्टॉक पे आता हूँ या स्क्वीट करता हूँ, मजीद नीचे ज़्यादा तो लेंगे। ये स्टॉक फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, very good for long term. आज मुझे लगा सेलिंग टाइम था तो मैंने बेच दिया। हो सकता है आने वाले हफ्ते में अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिली वापस मैं इन हो जाऊंगा। इस पर मैंने कुछ टाइम पहले वीडियो बनाई थी, इस वक्त मैंने जिक्र किया था वो वेरी स्ट्रॉन्ग शेयर, मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा अभी अंडर वैल्यू है, तो उसको उठाना चाहिए। इस जब मैंने वीडियो बनाई इसके बाद भी सेवेंटी थ्री सेवेंटी टू पे गया, फिर अब वापस ही उसी डायरेक्शन पे आके सेवेंटी एट वाली डायरेक्शन पे चले गया। इन माई व्यू मेरा ख्याल में एटी, एटी वन, एटी टू हम इसको नेक्स्ट टारगेट रख सकते हैं अगर इस पॉइंट में इन होते हैं। माय सजेशन इज अभी इस प्राइस में इन होना मेरा नहीं ख्याल एडवाइजेबल है। क्यों? क्योंकि अभी फिलहाल मार्केट आज पॉजिटिव साइड पे थी, सेलिंग साइड पे थी, लोग सेल कर रहे थे, प्रॉफिट बुक कर रहे थे। आई थिंक इज गुड जब मार्केट थोड़ा सा हाइप क्रिएट हो budget की वजह से, तब आप उसमें इस तरह के शेयर में इन हो।
तो अब मैं इसको वॉच लिस्ट पर रखूंगा, अगर है तो I think sell it soon, और फिर टारगेट मीट हो गया और फिर इसको वॉच लिस्ट में रखें। शेयर अच्छा है, कंपनी अच्छी है, इसको आप ट्रेडिंग से भी कमा सकते हैं, लॉन्ग टर्म पे कमा सकते हैं। आज के दिन का दूसरा stock P R L. P R L में काफ़ी टाइम से, मतलब चार पाँच मंथ हो गए मैं इस पर ट्रेडिंग में, मैंने काफ़ी इसमें इन एंड आउट करके काफ़ी कमाए और काफ़ी थोड़े दिन रखता, दो तीन हफ्ते रखता और फिर प्रॉफिट हो जाता। अब मैंने इस पर बहुत सारी वीडियोस बनाई पी prl के अगर मैं बात करूं, ये रही prl की वीडियो। जब मैंने वीडियो बनाया तभी इतना था, फिर ये पच्चीस तक भी, पच्चीस पॉइंट एटी तक गया। मेरे हिसाब से वो इसके लिए बाइंग पॉइंट था। अगर हम इसके पिछले एक महीने में देखूं, अगर ये पच्चीस से नीचे आता है, छब्बीस से नीचे आता है, तो मेरे हिसाब से बाइंग पॉइंट था कि कल, क्योंकि बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है साढ़े पच्चीस पे, दस बीस पैसे का आप गैप रखें तो मुझे लगता है बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट था। छब्बीस से नीचे जितने भी आए लें और फिर उसको आप अट्ठाईस उनतीस का ईजिली टारगेट कर सकते हैं। मेरा व्यू मैं इस पर अभी अभी भी इन हूँ और मैं इस पर मजीद मैंने कल भी थोड़ा सा उठाया था, साढ़े पच्चीस, पच्चीस point seventy, I think seventy eighty पे था तब उठाया था। तो मैं, मेरी सजेशन है wait for twenty eight twenty nine, easily जा सकता है ये। आप तो इसको अपनी वॉच लिस्ट में रखना, अगर बाइंग करना है तो डेफिनेटली इसको बाय करके शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटी के लिए कैश करना। Very good share. तीसरा अच्छा शेयर जिसने आज मेरा ख्याल है मैंने प्रॉफिट बुक किया, टारगेट मीट किया, तो मैं इसको छोड़ के मैं फिर मजीद आज आगे बढ़ गया, इससे एग्जिट करके, एग्जिट नहीं किया सॉरी, अभी भी मेरे मैंने तकरीबन आज दस से पंद्रह परसेंट बेचा है, बाकी मजीद मैं बेच दूंगा इंशाल्लाह आने वाले दिन में। इस शेयर के हवाले से मेरा ये व्यू था, ये शेयर ट्रेडिंग के हवाले से अच्छा है। आईटी सेक्टर हमेशा हॉट टॉपिक होता है मार्केट का और बैकबोन है, तो मैं समझता हूँ कि इसमें हमेशा ट्रेडिंग करनी चाहिए और जो ट्रेडिंग नहीं करता तो उसके लिए शेयर नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए मैं अवॉइड करूँगा इस टाइप की कंपनी को, क्योंकि कंपनी में पोटेंशियल नहीं है, लेकिन ट्रेडिंग में बना के दे दिए पैसा। मैंने हिस्टोरिकली जब वीडियो बनाई थी फिफ्टी फोर फाइव थी था, फिर फिफ्टी सिक्स हुआ, फिर ऊपर गया। अभी मैं समझता हूँ कि फिफ्टी सेवन फिफ्टी एट पे इजीली जा सकता है। budget की डिस्टर्बेंस क्रिएट हो मजीद नीचे आए तो मैं समझता हूँ उसको इनकैश करना चाहिए, उस पर बाय करना चाहिए और फिफ्टी सेवन फिफ्टी एट पे उसको सेल आउट कर देना चाहिए। मैंने फिफ्टी फोर पॉइंट सम पे कुछ लिया था, मैं आई थिंक नेक्स्ट सेक्शन में खुलता है अगर फिफ्टी सेवन का टारगेट करके मैं इसको सेल करूंगा और फिर वेट करूंगा मार्केट के नीचे जाने का। नेक्स्ट बिग स्टॉक जो कि मेरा है M T L, M T L Millat tractor limited. Millat tractor पे लोग काफ़ी पता नहीं लोगों के डिफरेंट व्यूज़ हैं। अ, मेरे हिसाब से कंपनी बहुत अच्छी है, आज बड़ी अच्छी शानदार परफॉर्मेंस इसने दी। और कल इसका मेरे ख्याल में अपर लॉक भी था, तो ड-, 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 हाँ ये रहा, कल अपर लॉक भी था जिसकी वजह से ये अपर लॉक भी था जिसकी वजह से ऊपर रहा मार्केट, इसकी वजह से काफ़ी मतलब फ्लक्चुएट फ्लक्चुएट तो नहीं बोलूँगा, मार्केट काफ़ी बड़ी शेयर है, बड़ा शेयर है, ऊपर अपर लॉक भी लगा हुआ था।
और जब मैंने उठाया था ये 585 पे भी उठाया था, छः सौ, छः सौ अठारह पे मैंने वीडियो बनाई थी, और उसके बाद भी पाँच सौ अठारह, पाँच सौ एट्टी नाइन या फाइव फाइव नाइन्टी पे शायद मैंने उठाया था, मुझे जहन में नहीं। और उस वक्त भी बाई कॉल थी, 600 पे मेरी बाई कॉल थी। I think it's very strong share. इस शेयर में लेकिन एक डेवलपमेंट है, गवर्नमेंट हमेशा एग्रीकल्चर सेक्टर को सब्सिडी देती है। इस बार मेरे ख्याल में इस तरह का मुझे ऐसा लगता है कि एग्रीकल्चर पे थोड़ा सब्सिडीज वाली जितने भी एलिमेंट है, I M F, I M F का फोकस है कि जितनी भी गवर्नमेंट सब्सिडीज दे रही कम की जाए, ख़त्म की जाए। तो मेरे ख्याल में मिल्लत ट्रैक्टर उस, उस बोलते हैं ना, उस, उस झांसे में उस, उसमें शिकार हो जाएगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर पर सब्सिडी हटाएंगे, मिल्लत ट्रैक्टर की टाइमली थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ेगा, लॉन्ग टर्म पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन टाइमली फ़र्क पड़ेगा और मार्केट इसको बड़ा नेगेटिव लेगी मेरे हिसाब से। तो देखते हैं क्या क्या होता है। लेकिन I suggest अगर इस तरह की कोई न्यूज़ आती है और ये डिप मारते हैं तो मेरे ख्याल में बाइंग अपॉर्चुनिटी है। I don't think इस वक्त बाय करना चाहिए, लेकिन डेफिनेटली जब अगर budget की वजह से इस, इस न्यूज़ की ऐसे कोई न्यूज़ आए या कुछ फ्लक्चुएशन है, 600 तक आ जाए, I think very good to buy in long term के लिए बहुत अच्छा शेयर है। नेक्स्ट prl हो गया। I think मेरे ख्याल में ये चार स्टॉक थे जो मैंने आपसे जिक्र करने थे। uh, मेरे ख्याल में इस दौरान जब मार्केट हमारी इस तरह की है जिसमें ऊपर जा रही है, लेकिन हमेशा एक याद रखें ये मंथ एंड पे बाय करके लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रखना चाहिए, ना ही मंथ एंड की बेसिस पे जज करना चाहिए, कंक्लूड करना चाहिए मार्केट ऊपर जा रही है। मंथ एंड में यूजली टारगेट मीट करके क्लोज पोजीशन को क्लोज करना चाहिए। I think that's very best strategy. Short term वाले अगर कोई शेयर्स है तो उस पर लाजमी स्टॉप लॉस के साथ के लिए। फिलहाल नेक्स्ट वीक हमारा इन एंड आउट रहेगा, कोई ज़्यादा मेरे मेरी नॉलेज के मुताबिक कोई इस, इस तरह से आ, ऐसी मूवमेंट नहीं होगी जिसमें कुछ नजर आए। लेकिन मैं समझता हूँ budget की वजह से लोग वॉल्यूम कम रहेगा, लोग ताड़ में होंगे कब budget आए और मार्केट डिप मारे, तो उस दौरान उस चीज़ों को फोकस करना, उन उस उस, उस पॉइंट पे इन अच्छे शेयर्स को फोकस करना। I think that's it. ये मेरा व्यू है इन शेयर्स के हवाले से, मार्केट के हवाले से। Good luck with the next week और होपफुली अब मजीद मार्केट अपर डायरेक्शन जाएगी। Keep in mind on a longer term इस साल मार्केट पॉजिटिव है क्योंकि पैसा बहुत आ रहा है। आने वाले साल का मैं अभी फिलहाल नहीं पता चलेगा इस साल पॉजिटिव है, what ever happen, अगर डिप मारे तो आपने इसको इनकैश करना है, चीज़ों को बाय करना है। That's it. जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।